मैंने यहाँ सारी तैयारी कर ली है। ये जो ग्रीन चिली है उसको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है। और ये आप देख सकते हो सौंफ है, मूंगफली के दाने हैं, प्याज है, लहसुन और अदरक, मिर्ची की पेस्ट है, हींग डालेंगे इसके अंदर और धनिया को मैंने अच्छे से धो के वॉश करके चॉप कर लिया है। और पटेटो को भी मैंने बॉईल करके स्किन उसकी निकाल दी है। और उसके बाद मैं यहाँ पे कढ़ाई रख दी है मैंने गैस पे और ये जो चिली है तो नाइफ़ की मदद से मैं इसमें कट कर दूँगी। हमें इसे चॉप नहीं करना है, एक लाइन खींचनी खाली बस। यहाँ मैं आपको एक ज़रूरी टिप्स देना चाहूँगी और आप इसे ज़रूर से फॉलो करना। तो ये जो चिली है उसको हमें डायरेक्ट बेसन में डिप करके फ्राई नहीं करना है। इस मिर्ची को हमें पानी में बॉईल करना है जिससे ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी और उसके बाद हमें बेसन में इसको डिप करके फिर फ्राई करना है ताकि ये जो मिर्ची है वो गले में हमें चुभे नहीं। क्योंकि क्या होता है ना, कई बार ऐसे ही फ्राई करके देते हैं तो वो हमारे गले में चुभता है। तो बॉईल करने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, हमारे गले में चुभेगा नहीं, क्योंकि बॉईल करने से ये सॉफ्ट हो जाती है। तो यहाँ मैंने पानी भी गर्म करने रख दिया है। तो बस इसके अंदर अब मैं डालूँगी ये सारी मिर्चियों को। और ये मिर्ची बॉईल हो रही है, तब तक मैं आलू का मसाला तैयार कर दूँगी। और एक बात कि मेरी चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि दूसरे लोगों के लिए भी हेल्पफुल हो। और जो बेल बटन है उसे प्रेस करके ऑल ऑप्शन पे क्लिक कर देना। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और यहाँ पे मैंने ऑयल डाल दिया है कढ़ाई के अंदर और उसके अंदर मैंने ऑनियन, गार्लिक, चिल्ली, जिंजर ये सब डाल दिया है। ये पेस्ट को मैं अच्छे से सेक लूँगी और उसके बाद इसमें मैं डालूँगी सारे मसाले, पटेटो। और एक बात कि यहाँ पे मैं आलू को अच्छे से सेक लूँगी, मतलब मसाले डाल के। और कोई लोग ऐसे ही बॉयल आलू में मसाले करके ऐसे ही उसको स्टफ़ कर देते हैं मिर्ची के अंदर, मतलब छौंकते नहीं है, बट आपकी मर्ज़ी, आपको ऐसे बनाना तो ऐसे भी बना सकते हो। और अगर आलू का बघार नहीं करना है तो आप ऐसे भी बना सकते हो, एज you wish. तो अब यहाँ पे मैं ये जो पटेटो है उसको मैंने अच्छे से मैश कर दिया है। और यहाँ आप देख सकते हो मैंने सारे मसाले कर दिए हैं, धनिया, मिर्ची, गरम मसाला, नमक, आमचूर पाउडर। तो ये सब आप अपने स्वाद के अनुसार डाल के मावा जो है आलू का मसाला वो तैयार कर लो। तो बस अब इसे मैं हल्का सा थोड़ा ठंडा होने दूँगी और उसके बाद इसमें मैं डालूँगी बारीक कटा हुआ धनिया। तो ये धनिया मैं इसमें डाल दूँगी। और इसमें मैंने सौंफ, हींग, मूंगफली के दाने अच्छे से पीस के डाले हैं और काजू के टुकड़े भी आप डाल सकते हो। आप जो सूखी द्राक्ष आती है वो भी डाल सकते हो, पनीर को भी डाल सकते हो, मतलब आप अपने हिसाब से जो आपको अच्छा लगता है वो डाल सकते हो इसके अंदर। और आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने एक तरफ ऑयल गरम करने रख दिया है और यहाँ पे मैंने मिर्ची को अच्छे से स्टफ़ कर दिया है और आलू अंदर भर दिया है मिर्ची के अंदर। अब बस मैं इस मिर्ची को बेसन के अंदर डीप करके अच्छे से कवर करके बेसन का मतलब अच्छे से कोट करके फ्राई कर लूँगी। बस आप देखते जाइए। तो बहुत ही इजी है इसे बनाना, बहुत ही क्विक बन जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। आप लोग घर पे एक बार ज़रूर से इसे ट्राई करना। और आज है ना थोड़ा बारिश जैसा मौसम भी हो रहा है तो बस मुझे इच्छा हो गई थी कि चलो आज क्यों ना मिर्ची के पकौड़े बनाए जाएँ। तो बस मौसम का मज़ा लेते हुए आज मैं बना रही हूँ मिर्ची पकौड़ा और आप लोगों को भी सिखा रही हूँ। और अगर आप घर पे बनाते हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके कैसे बने हैं ये मिर्ची के पकोड़े। तो बहुत ही अच्छी स्मेल भी आ रही थी। तो आप देख सकते हो मैंने कुछ पोटैटो और ऑनियन के बच्चों के लिए निकाल के रखे हैं। साइड में आप देख सकते हो भजिया, क्योंकि वो मिर्ची के कम खाते हैं। तो बस ऐसे ही आपको भजिया बना लेने हैं। हमें इस मिर्ची को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि जो मिर्ची है उसे हमने बॉईल कर लिया था और जो बेसन का लेयर है बस वो क्रिस्पी हो तब तक ही हमें इसे फ्राई करना है। और अंदर जो मसाले हैं, पोटैटो है, वो तो ऑलरेडी हमने सब बॉईल करके रखा ही था। और ये जो एक्स्ट्रा आलू का मसाला बचा था उसको मैंने इस तरह से भजिए बना लिए थे, बड़े बड़े गोल गोल आप देख सकते हो। तो I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो please subscribe to my channel and thank you so much for watching my video.